हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही ज़्यादा हेल्दी, टेस्टी, पौष्टिक और इजी सी daliya ki recipe. आप इसको सुबह नाश्ते में बनाइए या डिनर में। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, बच्चे हों या बड़े सबको बहुत पसंद आता है और झटपट बन जाता है। तो ये मज़ेदार सा दलिया बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दलिया। तो मैंने यहाँ एक कटोरी से थोड़ा सा कम दलिया लिया है। जब भी आप किसी भी रेसिपी को बनाएं तो सबसे पहले मेजरिंग के लिए कोई कटोरी या कप ज़रूर सेट कर लें। और ये दलिया आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो जो ये दलिया है ये भुना हुआ नहीं है, मतलब कच्चा दलिया है। तो सबसे पहले हमें इसको भून लेना है। तो चलिए गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और उसमें डालेंगे हम दो चम्मच देसी घी। अगर आप चाहें तो इसको ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, लेकिन देसी घी डालने से दलिया में जो खुशबू है वो भी बहुत अच्छी आएगी, साथ ही साथ इसमें एक अलग टच का फ्लेवर आएगा, इसलिए हम इसको देसी घी में फ्राई कर रहे हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहे तो ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं। और घी जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें डाल देंगे दलिया। तो इस स्टेज पे हमें गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है और कंटिन्यू इसको चलाते रहना है, जिससे कि दलिया जल ना जाए। दलिया भूनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार मिनट में दलिया बहुत अच्छे से भुन जाएगा। जब भी आप दलिया की कोई भी रेसिपी बनाएं तो दलिया को हमेशा रोस्ट करके ही इस्तेमाल करें, नहीं तो इसका रॉ फ्लेवर आता रहेगा। तो दलिया बहुत अच्छे से भुन चुका है, गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और यहाँ गैस पे चढ़ाएंगे एक प्रेशर कुकर और इसमें डालेंगे हम एक चम्मच सरसों का तेल। अगर आप चाहें तो इस रेसिपी को घी में भी बना सकते हैं। सरसों का तेल डालने के बाद जैसे तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें डाल देंगे हम जीरा। जीरा को यहाँ हल्का से चिटकने देंगे और अब इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च। मिर्च जैसी हल्की सी फ्राई हो जाएंगी, इसमें डाल देंगे हम बारीक कटा हुआ प्याज। तो एक मीडियम साइज़ का प्याज है जिसको मैंने एकदम फाइन चॉप कर लिया है। प्याज डालकर इसको हल्का सा सौते करेंगे। तो यहाँ पर हमें प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बिल्कुल हल्का सा भूनना है, मतलब लाइट गोल्डन ब्राउन करना है। तो जैसे ही प्याज हल्का सा भून जाएगा इसमें हम डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ बिल्कुल पका हुआ एक लाल टमाटर ले लिया है मीडियम साइज़ का, जिसको फाइन चॉप कर लिया है। अब इसको हम ऐड कर देंगे। टमाटर डालने के बाद नमक डालना बहुत ज़रूरी है। तो अब डाल देंगे यहाँ पर नमक। नमक डालने से टमाटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो स्वाद अनुसार नमक हम ऐड कर देंगे। तो नमक हमने यहीं ऐड कर दिया, अब हम लास्ट तक नमक नहीं ऐड करेंगे। यहाँ डाल दिया मैंने स्वाद अनुसार नमक और टमाटर को एक मिनट तक भून लेना है, जिससे कि टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए। थोड़ी देर के लिए इसको भूनने देना है। और अब यहाँ डालनी है हमें कुछ सब्जियाँ। तो सब्जियाँ जो आपको पसंद हो आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैंने ले लिया है दो आलू, जिसको मैंने ऐसे छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है।
तो ये आलू हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। सब्जियाँ टोटली आप पे डिपेंड है, जो आपको पसंद हो आप उनका इस्तेमाल करें, जो आपको नहीं पसंद है आप उनको स्किप करें। सब्जियाँ जितनी इस्तेमाल करेंगे उतनी ज़्यादा हेल्दी ये दलिया बनके तैयार होगी। और साथ ही डाल देंगे शिमला मिर्च। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे, यानी कि शिमला मिर्च और आलू को प्याज टमाटर में अच्छे से मिक्स कर देना है और एक से डेढ़ मिनट के लिए ऐसे ही भूनना है, जिससे कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। आप चाहें तो इस daliya ki recipe में बीन्स, गाजर, जो आपको पसंद हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब डाल देंगे हम यहाँ पर आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और हमें किसी भी मसाले का इस्तेमाल नहीं करना है। बहुत कम मसालों में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी दलिया बनके तैयार हो जाता है। हल्दी डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। और अब हम यहाँ डालेंगे मटर। तो मेरे पास जो है वो फ्रोज़न मटर थी, इसलिए मैंने इसको बाद में ऐड किया है। अगर आप फ्रेश मटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो शिमला मिर्च और आलू के साथ ही मटर भी ऐड कर दीजिए। ये फ्रोज़न मटर है इसलिए हमने इसको बाद में ऐड किया है। आप चाहें तो इसमें फूल गोभी, गाजर, बीन्स, जो भी सब्ज़ी आपको पसंद हो आप उसका इस्तेमाल करें। जैसे ही सारी सब्जियां अच्छे से फ्राई हो गई हैं हम इसमें डाल देंगे दलिया। तो दलिया मैंने पहले ही मेज़र करके ले लिया था और उसको फ्राई भी कर लिया है। तो अब दलिया हम इसमें ऐड कर देंगे और सब्जियों के साथ बहुत अच्छे से दलिया को मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम हमें यहाँ मीडियम रखना है। तो अब हम यहाँ ऐड करेंगे पानी। तो जिस कटोरी से मेज़र करके दलिया लिया था उसी कटोरी से मेज़र करके हमें पाँच कटोरी पानी का इस्तेमाल करना है। पाँच कटोरी पानी डालने से दलिया एकदम परफेक्ट बनेगा। अगर आप और ज़्यादा पतला बनाना चाहते हैं तो आप छः कटोरी पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस दलिया को बनाने के लिए हमने बहुत ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं किया है, इसलिए हम इसमें डालेंगे मैगी का मसाला, यानी कि मसाला मैजिक, जिससे कि हमारे दलिया में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और बहुत ही ज़्यादा यम्मी टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर मैंने एक पैकेट मैगी का मसाला ऐड कर दिया है। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर प्रेशर कुकर को कवर कर देंगे, यानी कि इसका ढक्कन लगा देंगे। तो गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे हमें इसमें तीन सीटी आने देनी है। जैसी तीन सीटी आ जाएंगी गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो यहाँ पर तीन सीटी आ चुकी हैं और गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और इसका प्रेशर भी निकल चुका है। तो यहाँ हम ढक्कन खोलेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि दलिया एकदम परफेक्ट बनके तैयार हो चुका है। तो चलिए इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो इसको हम सर्व कर लेंगे।
और अब हम इसके ऊपर डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। धनिया डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालें, नहीं पसंद है तो बिल्कुल ना डालें। मुझे बहुत पसंद है इसलिए मैंने यहाँ ऐड कर लिया है। तो ये लाजवाब हेल्दी सा दलिया बनके तैयार है। एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें, आपके घर में सबको बहुत पसंद आएगा।
अगर आज की मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको अपनी फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी मज़ेदार झटपट और इजी रेसिपीज़ देखने के लिए। मैं फिर मिलती हूँ एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। वीडियो को ज़रूर देखिए, बनाइए, खाइए और खिलाइए।